हाथी चले बाजार और कुत्ता भूके हजार। अमित शाह एक बूथ अध्यक्ष से आज भारत सरकार के गृह मंत्री तक पहुंचे हैं।
लालू प्रसाद यादव जी का एक बयान था कि 40 लोकसभा में उनचालीस पर तो हम नहीं जीतने देंगे, आज जीत भी नहीं रहे हैं भाजपा, एक सीटें आपको दे रहे हैं वो।
अच्छा, अभी तो एक भी सीट लालू जी को नहीं है, तो ये लोग हल्ला करते रह जाएंगे, इसका कोई असर नहीं पड़ेगा। हाथी चले बाजार और कुत्ता भूके हजार। दुनिया का रीति नीति है कि अच्छे को बुरा साबित करना दुनिया की पुरानी आदत है।
अमित शाह पिछले बार आए थे तो nitishkumar पर ज़्यादा हमला नहीं बोल के लालू प्रसाद पर बोले, तो कई लोग अलग-अलग बातें कर रहे थे कि नीतीश जी कहीं फिर भाजपा से इस
ऐसा कहीं कुछ नहीं है। भारतीय जनता पार्टी नीतीश जी को अब कभी नहीं लेगी।
देश के गृह मंत्री अमित शाह आ रहे हैं बिहार, और उसमें भी मुजफ्फरपुर, और काफ़ी कुछ राजनीतिक चर्चाएं बिहार में चलते ही रहती है, आने वाले हैं तो और चल रही है, कई सियासी नफा नुकसान बताया जा रहा है और तमाम चीज़ें जोड़ घटाव राजनीति कह सकते हैं। 2024 लोकसभा के लिए बहुत सी खबरें भी चल रही है। उसी के बीच अभी बात कर रहे हैं बीजेपी के विधायक Haribhushan Thakur जी से। हरिभूषण जी, जिस प्रकार से अमित शाह का आने का जो मुजफ्फरपुर में 5 तारीख को जो कार्यक्रम है उसको लेकर क्या कहेंगे?
देखिए, माननीय गृह मंत्री जी, बिहार में दस लोकसभा सीट ऐसा है जो हम कभी जीते थे और समय के अनुसार हमने गठबंधन को दे दिया। तो लोकसभा प्रवास योजना है जो संपूर्ण देश में चलता है। संपूर्ण देश में ऐसा एक सौ पच्चीस सीट से ऊपर है, जिसमें दस सीट बिहार में है। उसी लोकसभा प्रवास योजना के तहत माननीय गृह मंत्री जी मुजफ्फरपुर आ रहे हैं। संगठन को धारदार बनाने और अपने कार्यकर्ताओं में जोश भरने के लिए, चूंकि आप सभी जानते हैं कि भारतीय जनता पार्टी का आधार वैचारिक और संगठनात्मक दोनों है, तो वैचारिक और संगठनात्मक स्तर पर अपने समर्थकों को, अपने विचार को जन जन तक पहुंचाने के लिए माननीय गृह मंत्री जी का प्रोग्राम मुजफ्फरपुर में हो रहा है।
अभी इंडिया के कई नेता ऐसे भी बोलते ही रहते हैं, तो अमित शाह पर वो लोग बोलते रहते हैं कि अब बोल रहे हैं कि हिंदू मुस्लिम कराने के लिए लगातार अमित शाह का दौरा यहाँ पर हो रहा है वोटों के ध्रुवीकरण के लिए।
देखिए, ये लोग तुष्टिकरण तुष्टिकरणवादी लोग हैं, जातिवादी लोग हैं। इन लोगों का जो फॉर्मूला है वो फेल कर जाएगा। अमित शाह एक बूथ अध्यक्ष से आज भारत सरकार के गृह मंत्री तक पहुंचे हैं, अपने कर्म के बदौलत पहुंचे हैं, न कि जात पात और तुष्टिकरण करके पहुंचे हैं। तो स्वाभाविक है, दुनिया का रीति नीति है कि अच्छे को बुरा साबित करना दुनिया की पुरानी आदत है। तो ये लोग हल्ला करते रह जाएंगे, इसका कोई असर नहीं पड़ेगा। हाथी चले बाजार और कुत्ता भूके हजार, ये सबसे कोई असर नहीं पड़ेगा।
मगर यहीं पर एक बयान देते हैं, दो दिनों पहले लालू प्रसाद यादव जी का एक बयान था कि 40 लोकसभा में उनचालीस पर तो हम नहीं जीतने देंगे, आज जीत भी नहीं रहे हैं भाजपा, एक सीटें आपको दे रहे हैं वो।
अच्छा, अभी तो एक भी सीट लालू जी को नहीं है, तो बोलने के लिए अपना मुंह है, कुछ बोल दें। चालीस की चालीस भारतीय जनता पार्टी जीतेगी। इन लोगों का पोल खुल गया है। अभी अभी तो पार्लियामेंट में एक भी मेंबर नहीं है लालू जी का।
जी,
तो लालू जी बोलते हैं तो बोलने का कोई वैल्यू नहीं है, कैसे लेंगे नोटिस?
नोटिस आप लोग नहीं लेते हैं।
हम उनचालीस जीते थे गठबंधन में, फिर चालीस जीतेंगे। आ रहा है समय, बहुत निकट है, सब दूध का दूध पानी का पानी हो जाएगा।
मगर एक हिसाब किताब जोड़ा जा रहा है हरिभूषण जी कि जैसे जदयू, जदयू का जो वोट बैंक है और जो आप लोगों का था, तो ये सब जुड़ के जो जदयू वाला जब आरजेडी में जाएगा तो वो लोग सीटें ज़्यादा जीतेगी। ये कई एनालिसिस करने वाले कई चीज़ें।
अच्छा, ये वैसे ही एनालिसिस होता है जो वोट तिरपन परसेंट पिछली बार भी हमको वोट आया था बिहार में जदयू के साथ, और जदयू का अब कोई वोट बैंक है नहीं, जदयू का वोट हमारे साथ रहेगा।
जी
जदयू की उत्पत्ति किस चीज़ से हुई थी? लालू जी के विरोधे पर न हुई थी।
जी
तो हम गठबंधन कर लेंगे। ये देखिए, गणित भी है, रसायन भी है, राजनीति केमिस्ट्री भी है, केमिस्ट्री मिल जाएगा तब ना।
जी,
समय आ रहा है, सब सब आ जाएगा सामने बहुत जल्द।
मतलब नीतीश जी को अप्रासंगिक आप लोग समझ रहे हैं।
निश्चित रूप से वो अप्रासंगिक हो गए हैं, क्योंकि वो अपने मुद्दा और विचार को लेकर के बिहार में नहीं चले तो बिहार की जनता तो देख रही है।
अभी अमित शाह पिछले बार आए थे तो nitishkumar पर ज़्यादा हमला नहीं बोल के लालू प्रसाद पर बोले, तो कई लोग अलग-अलग बातें कर रहे थे कि नीतीश जी कहीं फिर भाजपा से ये सब
ऐसा कहीं कुछ नहीं है। भारतीय जनता पार्टी नीतीश जी को अब कभी नहीं लेगी। और नीतीश जी में शेष क्या है? नीतीश जी अब बोझ हो गए हैं,
चौबीस लोकसभा के पहले कुछ ऐसा हो जाए अचानक
कुछ नहीं ऐसा होगा। ये सब लोग अपना अनुमान लगाते रहते हैं, खबर ऐसा कुछ नहीं होगा।
खबरें। चलिए, तो ये बात कर रहे थे अमित शाह के दौरे को लेकर। Haribhushan Thakur बचौल जी काफ़ी दमदार बोलते हैं और काफ़ी दमदार बातें रखते हैं। उनका कहना है कि, को, कि किसी भी कीमत और कोई भी ऐसा समीकरण नीतीश के साथ आने पर नहीं बनेगी। लालू प्रसाद यादव का एक भी सांसद नहीं है, मगर अब की तो लग रहा है कि लालू जी अब की यहाँ दर्जन भर लोकसभा सीट जीतेंगे,
कहीं कुछ कहीं कहीं कुछ नहीं होगा। आने दीजिए समय, कहीं कुछ नहीं होगा।
कहीं कुछ नहीं होगा। तो ये बात कर रहे थे हम। Jhakas Bharat पर बने रहिए, आप देखते रहिए। मेरा नाम रविकांत हुआ, धन्यवाद।